का आज का अडिशन इसी पर वियूर शिरी राम आडियल हो चकते हैं लेकिन औरंग्रेब वो एक बादशा है तुरुतेग महादूर का सीज काता था औरंग्रेब ने और इसलिए सीज गंज गुर्दवारा बना और जो औरंग्रेब की ओलादों को चल कर मारेंगे तो जाहिल है किसी चैतर में हो, किसी कोम में हो ज़रा पाकिस्तान जाएए जो अपने मिजाहिल का नाम रखता है बन कासिब और घाजी मौलवी साहब अहाँ लाए इसलामी कर्याश्ट बनाता है ऑन का प्थियों को भी अपना पजामा छोर के भागना चाहिए आप देख रहे हैं ये देश है हमारा अमीश देवगन के साथ नमस्कार विवोस मैं हूँ अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे पॉपुलर कारिकरम ये देश है हमारा बीते हफते एक के बाद एक ऐसी कई घटनाए हुई जो कटर ताके खतरनाक होते रूप का आभास करा देती है इस दोरान जो कुछ देखने और सुनने को मिला वो बेहट डराने वाला है और चुकाने वाला है विवोस आपने धन्मांतन की खबरे तो पहले भी सुनी होंगी लेकिन ये जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि अब गेमिंग एप के जरीए धन्मांतन का गिनोना खेल खेला जा रहा है गैर मुस्मिम बच्चों को गेम जीतने का लालच देकर कुरान की आयते पढ़ने और याद करने का टार्गिट दिया जाता है दूसरी और औरंग जेप के नाम पर हंगामा खड़ा कर दिया गया है एक तबका औरंग जेप को जबरदस्ती नायक बनाने में जुटा है जबकि इतिहास गवा है कि औरंग जेप जैसे जलात का हिंदुस्तान की विरासत से कोई लेना देना नहीं है इस मुद्दे पर सियासत भी घंगोर हो रही है क्योंकि कुछ लोग औरंग जेप में अपने लिए वोट बैंक थलाश रहे है जहरीली सोच का दारा इतना बढ़ चुका है कि एक के बाद एक कटरता को बढ़ावा देने वाली बैंबाजी जोर शोर से हो रही है आए दिन देश के किसी ना किसी हिस्से से लव जिहाद की वारदाते देखने और सुनने को मिल जाती है कटरता के लेवल में जो कभी बची थी वो दमों के धर्मांतरन वाले स्कूल ने पूरी कर डाली है क्योंकि आरोप है कि गंगा जमुना स्कूल के नाम से तीन महिला टीचर्स का धरम परिवर्तन हो गया ये सारी घटनाएं बताने के लिए काफी है कि अब वक्त आ गया है कटरता की इस लेटिस्ट वेरियंट को मुहतोर जवाब दिया जाए इसलिए आज स्टूडियो में खास महमानों और युवाओं के साथ यारी जनता जनार्दन के बीच होगी सबसे सार्थक चर्चा कटरता भारत छोड़ो ये देश है माराखा आज का एडिशन इसी पर व्यूवर्स कटरता किसी भी देश के लिए अभिशाप की तरह है भारत में इसके कई वर्जन दिख रहे हैं इसमें पहला है धर्मांतरण आज तक आपने धर्मांतरण के कई तरीके देखे और सुने होंगे जैसे लालश देकर, धोखा देकर, डराकर लेकिन अभ धर्मांतरण का ओनलाइन वेरियंट आ गया है जिसे गेम की शक्ल दी गई है और इसके जरीए नावालिक गैर मुस्लिम बच्चों को टार्गेट बनाया जाता है फोटनाइट नाम के इस गेमिंग एब पर बच्चों को सबसे पहले टार्गेट दिया जाता है टार्गेट में पहले हिंदू बच्चों को हराया जाता है फिर जीत के लिए कुरान पढ़ने को कहा जाता है कुरान पढ़ने वाले को फिर गेम में टार्गेट दिया जाता है और इस बार कुरान के आयत पढ़ने वाले बच्चों को जिता दिया जाता है जीत के बाद हिंदु बच्चों को कुरान की एहमियत बताई जाती है और इसके बाद होता है धर्मांत्रन कटरता का दूसरा वर्जन है धर्म छिपा कर धुखा देना जिसे लव जिहाद भी कहा जाता है देश के हर राज्जी से आजकल लव जिहाद की दिल दहला देने वाली तस्वीरें आ रही है और अगर कोई इस घिनोनी साजिश के खिलाब बेटियों को सचेत करे तो सुनिए उन्हें के इस भाशा में पुरा भला कहा जाता है काजल हिंदुस्तानी नाम की एक हुआप पूर एक ऐसी महिला ये वो और रहत है यहां से जो दूसरे महिलाओं को धंपरिवर्तन के लोग सारे कटरता का तीसरा बर्जन है प्रूर आकरांताओं का एक एजेंडे के तहर महिमा मंडन महराश्ट के एहमद नगर में औरंग जेप के पोस्टर लहराने और कोलापुर में औरंग जेप का वाटसेप स्टेटस लगाने का मामला तूल पकड़ चुका है सवाल मेरा है शीवाजी की धर्ति पर औरंग जेप की महिमा मंडन की वजा आप क्या मानते हैं आपको क्या लगता है उस आउरंग जेब के बारे में कुछ भी अच्छा हो उसको बड़ा करने की कोई भी कोशिश हो तो शिवाजी महाराश्रा का कोई भी सहिनिक वो कभी सहिन नहीं करे महाराश्रा में अचानक कुछ जिलो में आउरंग जेब की आउलादे पैदा हुई है महराश्रा के होम मिनिस्टर देविंदर फटनविस बोले यह औरंजेट की आउलाद तो फिर यह गोटसें की आउलाद को उन्हें बोलो हुंकू दमो में धर्मांतरन की पाठशाला का परदाफाश हुआ है वहाँ गंगा जमना स्कूल में प्रिंसिपल समेथ तीन हिंदू टीचर्स के धर्म बदल दिये गए कटरता एक गंभीर बिमारी है जिसे हर हाल में हिंदुस्तान से भगाना होगा इसलिए वक्त आ गया है कि हम जाती पंद से उपर उठकर कटर सोच पर कड़ा प्रहार करें तो आज इसी विशे पर होगी जोर्दा सर्टोर मेरे साथ कौन कौन जुड़ा है मेरे साथ दॉक्तर प्रेम शुक्रा है जोर्दा अर्थालियों से अभिनंदन करिये जाने मारे धरम गुरू उनका अभिनंदन है मेरे साथ अंबर जैदी है उनका अभिनंदन है आप तमाम लोगों का स्वागत है लेकिन आज का विशे बहुत मैत्पूर है और इस शर्चा की शुरुवात मैं करता हूँ और सीधा सवाल चदाब चौहान आपसे करता हूँ क्या आपको लगता है कटरता को भारत छोड़ना चाहिए लेकिन जो इसको बढ़ावा देते हैं उन्हें भी भारत छोड़ देना चाहिए साथ सेकेंड निश्चित आजाद भारत में कटरता की किसी के लिए कोई जगा नहीं है लेकिन अफसोस यह होता है कि जब लोग कहते हैं कि मुगला का दौर गुलामी का दौर नहीं गुलामी का दौर अंग्रेजों का दौर था औरंजेब रहमतुलाले को लेकर तरह तरह की बाते की जाती है आप डिसेगरी करिए किसी का पर्टिकलर पॉइंट पर वो हमारे इतिहास का हिस्सा है और वो वही बादशाह हैं जिनके दौर में 34% जो उनके अधिकारी थे वो हिंदू थे और उजेन महाकाल और गुवाटी के मंदिर में दान देने का भी काम उनोंने किया शकुंतला बेटी को इंसाफ दिया इबराहीम का कतल करके अगर कोई स्टेटस लगा देता है तो यह कौन सी कट्टरता है कि आप दंगा फैलाएंगे अरे हाँ मैं कहता हूँ कि शकुंतला बेटी को इंसाफ दिया हमारी बहन शर्दा का मडर करते हैं उनको भी उसी तरीके सदा दो दूसरी जी लव जी हाँचा अगर मेरे मेरे घर में और अरंजेब होगा जो मैंने स्टेडी किया है तो वहाँ पर कैलाश मांसरोवर हमारे कबजे में होगा दुनिया की एक चोथाई GDP हमारी होगी और अंग्रेंग आप अपने घर में औरंग्जेब चाहते हैं हमारे तो घर में होते हैं क्या दिक्कत है नाम रखना नाम है यह नाम नहीं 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 कहते हो औरंग्जेब जैसी शक्सिये चाहते हैं अपने भाई का गला काठा कर पूरे देश में घुमाया था और अपने पिता को दे दिया था राजपाट के लिए लोग करते हैं अशोक ने भी निन्यान में भाईयों का कतल गया वालग चीज़ लेकिन आपसे कह रहा हूं कि आईडियल जब बात है कि श्री राम आईडियल वही होता है आईडियल नहीं जो तर लिंक तोड़ने का प्रयास क्या हो किसी का हीरो नायक कैसे पूष़ा होगा एक सीकिड प्रेम शुक्रा मेरा बड़ा सीद्र समाल पूछता हूं लॉइन और सरकार का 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 होता है शास्तंद आपका है जी आपका एक मिधाय कह रहा है कि ह हम तलवार लेके निकल पड़ेंगे उसको किसने अधिकार दिया तो कटरता अगर औरंजेव वाली है तो दूसरी तरफ से भी तो है इसका जवाब दिद्या अपने उसने कहा महाराष्ट की अस्तमिता की रक्षा के लिए आवश्यक्ता पड़ी तो तलवार उठाएंगे तो वो यह नहीं किरा है कि मैं तलवार लेगे किसी की हत्या करने जा रहा हूं जो लोग आए दिन सर तंसे जुदा करने वालों का समर्थन करते हैं और राश्टर रक्षा के लिए तलवार की बात होते ही आत हो जाते है अरे भाई वहां से जिनको औरंगे जए बाबर गजनी च तो गजनी गोरी नाम रखा जाता है इसलिए लुटेरों के नाम पर रखा जाता है और अगर कोई गजनी गोरी चलाएगा तो तलवार क्या बात करते हैं हम प्रिथ्रभी और अग्न जैसी मिसाइले चलाएंगे और जो ओरगिए यह जो है राश्त्रक्शा के लिए हमारा क्लोरिफाई करना एक गलती है और अगर हम गेमिंग एप के जो खबरे आई लगाता है इस अफते गेमिंग एप के जरीए अगर धन्मान्तरन हो रहा है तो यह वाकई बहुत गलत ट्रेंड है और इस ट्रेंड की मुकालफत होनी चाहिए देखे अमीज जी कट्रता का पैमाना सिर्फ किसी खास नाम से जुडाओ हो उस बनियाद पर नहीं होना चाहिए कि कोई खास मध़ब का तालुक रखने वाला सिर्फ वही कट्रवादी हो सकता है हमने देखा इस देश में हमारे देश के गांधी महात्मा गांधी की हत्या करने वाले गोट से उसकी पूजा करते हैं लोग उसका स्टेटस लगाते हैं उसकी तस्वीरे अपने मुबाइले रखते हैं बकायदा अपना प्रोफाइल पिक्चल गोट से कर लगाते हैं ये भी सब को गलट बुलना पड़ेगा नगल विरकुल गलट करते हैं औरंग जेप की जुटिस लगाते हैं वह भी गलट यही करूंगा तो आपने नौजवानों से तो मैं यही गुजारिश करूंगा कोई ऐसी कॉन्ट्रूवर्शियल चीजों को ना लाया जाए किसी की स्टेटस लगाने से कोई glorify नहीं हो जाएगा अगर आपको लगाना है तो एपी जी अब्दलकलाम के लगाईए ना अगर आपको लगाना है तो मौलाना अजाद के लगाईए जो हमारे सिच्छा मंत्री थे हमारे बहुत सारे मैं बता रहा हूँ यह कैसे होता है क्या होता है कि भारती जन्ता पार्टी अपने हर चर्चाओं में मुगल्स और अरंजेव इतना चर्चा करते हैं कि उसकी रियाक्शनरी जिन मुसल्मानों को मुगलों का कुछ नहीं पता जो कभी नहीं सुने अपनी जिंदेगी में इसलिए जब विचारधाराओं के इतनी लड़ाई में बहुत सारे लोग वीर सावरकर के बारे में अपशब्द कहते हैं चाहे कॉंग्रेस के हो या दूसरे दल के हो बाकी भरती जन्ता पार्टी और आरेसिस उनको पूझने मानती ये लड़ाई एक टकरावट है उसके बा काला पानी की सजा काटी देश के लिए तो कभी जगडा नहीं होता क्या औरंग जेब को हीरो दिखाने से या फिर इसको हीरो ना दिखाने से इस देश का क्या हो जाएगा स्वामी दिपांकर ये सवार मैं समझता हूं कि 400 साल पहले वो रह नहीं वो राजनिती के लिए का फलसाओ और इसे इना कुछ नहीं वरणा वीर reverse शिवाजी के श्वाराच को दुनिया जानती है evil जीवाजी के सवराच को पूरा महराष्ट देवतुले समस्ता है और मानता है वीर शिवाजी के बारे में मैं गाता गाऊंगा तो ये program कम पढ़ेगा मगर मैं कुछ कट्टू कट पॉइंट आपके सामने रखता हूं विर शिवाजी अगर कोई चर्चा करता है न तो सर रोवा खड़ा हो जाता है रोमटा खड़ा हो जाता है छत्रपति शिवाजी एक शब्द बोली आदमी के दिमाग में तो क्या चवी कोंदती है उसको कहने की जुरत नहीं गुरुद्वारा प्रमान है आपका कई लाख सनातनी हिंदू प्रमान है आपका काशी मतुरा प्रमान है आपका और उसके बाद अगर कोई उस धर्ती पर या भारत की धर्ती पर इस परकार के वक्तव रखता है तो मैं समस्ता हूं कि वो भारत को प्रवोक कर रहा है एक ये वाकई गलत है। मैं आप ही क्या आस्था पर बात कर रहा हूं मैं गलत तो नहीं कर रहा हूं। मेरे नोजिच बढ़ाई है। मुझे आप ये बताइए। तो मैं भी कहूंगा यजीद के सामने नमाद पढ़ेंगे अब आप कयामत के समय यजीद की पीछे खड़े हो जाना। पैगंबर मुझे के पीछे मत करे होना। ये कट्रता नहीं है। बाकैदा धरम संसर बुलाकर हरिद्वार के अंदर संतों ने मुसल्मानों को मारने काटने की बात कि ये कट्रता नहीं है। अब नहीं है। आप तो कहने की यहार नहीं है। यहां पर फिर वही बात अरे बैव और अरण जेब जो इस्टेटर लगा करे करिये कारवाई उस पर मैं कम मना कर रहा हूं। तो और जेब को यह भी आपके सामने रहमतुलाह बोल रहा है। क्यों बोलेंगे और अरण जेब को रहमतुलाह बिल्कुल समझता हूं मतलब एक साल में कितने कितने लोग मारे जाएंगे। सवामन जेनेव का मतलब पुछ रहे हो। सीस गंज गुर्दवारे का मतलब भी बता दीथी दिल्ली के चांदी चोक में है। क्यों बना था वो गुर्दवारा कि सीज गंज गुर्दवारा कियो बना था आपने जिसको पता है वो हथ ख़़ा करे अपना। जूट इतना बोलना चाहरा जूट बोला ते गुरुतेग बहादुर का सीस्काता था औरन जेप ने और इसी ने सीस्काता गुर द्वारा बना. नहीं सवामन जिनेओं के चाद मिशुक के अंदर शोटे साहिएरों के साथ क्यां कियाता है। कि युआ से उनकी वकळत करते हैं वो हिंदुस्तान के खिलावत करते हैं। मैं ज्यादा निबोलता और ज्यादा थेज बोलने से जूट ज़ूट सचिन्म खाता ही। मुझे ये बताईए सवामन जन्यों का मतलब क्या है अगर रोजाना सवामन जन्यों जलेगा साल में कितने जन्यों जलेंगे और 800 साल में कितने जलेंगे उस वक्त आबादी हिंदुस्तान की क्या थी आप तो खुद जूटे हो जाएंगे अप तो खुद जूटे हो जाएंगे यह गलत बाते मत पहला हो ते आप तीवी एंकर हो और अच्छे एंकर हो गलत बाते मत पहला हो अच्छे है बुले का सर्टिफिकेट आपके से मत दीजी वो जंता खुद डिसाइट करेगी कौन अच्छा है कौन बुरा अमीश जब बात आती है भारत की तो भारत में हम अलग अलग हम बात करते हैं धार्मिक जो विश्वास हैं उनकी बात करते हैं और भारत एक उदारवादी संस्कृती रही है लेकिन कुछ लोग उस उदारवादी जो हमारी संस्कृती रही है उसको एक कमजोरी समझते हैं कि आ औरंग जेब को रहमतुल्ला अले कहेंगे और रावन के साथ आप तुलना करेंगे बगवान राम को लेकर आएंगे इस डिबेट में और शिवा जी महराज की धर्ती पर अगर औरंग जेब के पोस्टर निकाल कर आप ये कहेंगे कि बाप तो बात तो होता है और भारत में रह होता है बिन कासिम और घाजी तो आप भारत में तो बात होगी ना बगवान राम की चतरपती शिवा जी महराज की जिस दिन आप तो बहुत किस आधार पर लोगों को कट्टरवाद और गलत इतिहास पड़ाता है तेकि आप लोग सही चीज़े पड़ाते नहीं है हां करेक्शन यह है अगर कोई किसी को ट्रैप कर रहा है चाहे अभी एक मनोज के नाम का था वो क्या करता था जो हमारी बेटियां है उनका डेटा नंबर मेल अंडर गार्मेंट का साइज विदेश में बेचता देल मिल गई उसको इसको अरोप लगाना संजेप आरोप लग जिसमें नावालिक बच्चों को टार्गेट किया जा रहा हूं उल्लब जी हाद बेटियों वाला मामना दो चीजें बहली बात तो यह अपने धरम का परचार परसार अलगया जो सवेदानिक आजा दिये लेकिन ट्रैप करना जबर्दस्टी तो गेमिंग एप पराकर तो कटर सवीलबंत क bara wicked realidad के देश समविधान से चलेगा बिल्कुल चलना वी मगर जब सम्भीदान से देश चलेगा उसमें पर्सनल लोग का जुरॉत है क्या फिर है आप लोगों को परसनल अंतों सबोर्न को हमरे ही 20- West-4 आदमी उठकर कहेंए कि हम सनातन के अनुसार चलेंगे और उसमें पाप का अर्थ पाप होता है और पुन्य का अर्थ पुन्य और उसकी परिवाशा तै करने लगें तो यह अच्छा नहीं लगेगा पहली बात दूसरी बात यह कहना चाहता हूं कि बच्चों के बच्पन से जो गेम हो रहा था जिसको गाजियाबाद पुलिस ने पकड़ा है यह कोई साधारन चीज नहीं है मिश्वाबू यह बहुत भयावे है इसमें 40 400 या 4000 या 4 लाग भी हो सकते हैं यह कोई साधारन चीज नहीं है वो छोड़ दी इस देश के एसट्स हैं यह बच्चे इस देश का भविश्य हैं यह बच्चे और इन बच्चों को ऐसे कोई कोई मार रहा है कोई काट रहा है वो छोड़िये हम तो जिनकी बात कर रहें कर रहें एक कसाई ने जलाद ने जिसके साथ रह रहाता उसी के इतने टुकड़े कर पूरे भारत के लिए बतन का कारण होगा जी बहुत अच्छी बात आपके बात आँगा लेकिन आपकी बता रहा हूं क्या आपको लगता नहीं है ये भी कटरता की एक निशानी है कि मैं हम धर्म परिवर्तन करेंगे वो भी जूट और फरेब करेंगे देखिए एक चीज़ को समझ लीजिए आप कुरान ये कहता है लाइक रहा फिद्दीन दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है अगर कोई जबरदस्ती किसी को धर्म में लाने की कोशिश करता है तो वो इसलामिक नहीं है वो इसलाम के खिलाफ काम कर रहा है इसलाम में शादी से पहले लड़की के साथ मिलना उसके साथ डेटिंग करना ये जाइज ही नहीं है तो फिर इसलाम से उसका क्या लेने देना भई जो लोग डेटिंग कर रहे हैं गलत कर रहे हैं इसलाम के साथ क्यों जोड़ा जाता है उसको अमीश हम इस तरह के मंचों पे खड़े होकर तो मीठी-मीठी बात करते हैं लाहिक रहा फिद्दीन की बात करते हैं लेकिन जब पीछे से नौजवान लोगों को वरगलाते हैं तो कहते हैं कि अगर आप किसी का धर्म परिवर्तन कराओगे तो आपकी साथ नसले जन्नत में ज जितने भी टूल से एनिमेशन के बहुत सारे शोज यूट्यूब पे पाकिस्तान की तरफ से चलाए जाते हैं जो कि बारत में बहुत बड़े स्तर पर देखे जाते हैं जहां पर बच्चे के माइंड को एक तरह से उसको हाईजेक किया जाता है और धर्म परिवर्तन की पाल भूली के सवाल मेरा सवाल है कि जो और इंजे और इंजेत को मतंब वो सब्सक्राइप और और एंजेत कररें इन जुन्हों ने एक लागि से ज्यादा हिंड की है जिने इजिने में निःता ही हे जिदु परोसी मुल्क बना ए वहां पर चले जाय और पर सबसी के पिर देए कि औरन्जेब को मतब वो सब्सक्राइब करने के लिए पिछ जो तो किंद कंवान तो यहां पर किसी नहीं माना कि जो गोड़ से उनके बाप है लेकिन वह उनके बाप है उपना पर पना इस पोई फुछ लोग को फुर्ट अपना बाप महान रहे हैं कुछ लोग मा अगर कोई किसी को बाप इस तरह की बात करेगा तो मैं उससे डिसएगरी करता हूँ लेकिन वहां उस मजार पर जाना असाइप पूरी पूरी पात कुछां मैं उसी भाई का जवाब दे रहो मुझे पूरी बात रखने देगे और अज़ेब रहमत लाले का जो मजार है वह एक तुन लीजिए और रहमत लाले को विद्वन्स करने वाले को पर रहमत लाले करें और इदर किसी ने गोड़ चे को र पर दोसमें चले जाओं पर दोसमें आपको पता है परदहान मंतरी जी और अंजवेब की नसल जो बेटे रोलागी बात करें ना उनकी मजार पर प्रदहान मंतरी जी गए तो शादाब सुन लीजे शादाब नहीं कहा था दूसरी बात यह है कि शकुंतला बेटी का इंसाफ बढ़ा उन्होंने बोला औरंग बात्सा थे उनको मानना ची आइडियल है और आपते गिरफ्तार कर रहें हैं गरत कर वह उनको अवे कर दो में कि हमारे बात्सा निये जो देश लुटके कए वह हमारा बात्सान है जैसे कि अभी इनने बोला था सर ने के हमारे इसलाप में अलावड नहीं है सादी से पहले निगा से पहले डेटिंग करना तो देट तो इनके उसमें कास्त के लोग ही करते हैं ना कास्टिसम नहीं करी मैं बट करते तो इनके कि लोगे देटिंग जब इनके इसलाम के लोगों को नहीं पता कि इनके स्लाम में अलाव धी नहीं तरफ से अपनी तरफ से अपनी तरफ से नहीं सवाल पूछूंगा सब्सक्राइब अब आप से बाइसाग अभी अभी और भी बहनने कहा कि और अधे बादिषाः और अग्जेशा अधे बादिश्याक को बेटा सुनो मेरी बात मेरी वास और ये बात ऑर अधे और राम के भाई भरत से भारत आया अच्छा इतना बुरा कि उलगता है तो नदी के खिनारे गलत प्रेक्शन आईगा जी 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 सुन लो हमारी भी सुन लो हम मैंनोर्टी में हैं इसका मतलब इने का पैमान है आपना इस तकाल है बोलिए अपनी बाद दूसरी बात डैबल मा ऐक बहन ने और कहा कि जब नजाइज है तो कैँ उनको पता नहीं बेटा जब इसलाम को मुस्लमान की नजर से अब देखोगे इसलाम में बहुत बुराई या आपको नजर आईगी क्योंकि मुसल्मान शराब पीना हमारे आजाइज नहीं, मुसल्मान शराब भी पीता है, जिना करना हमारे आजाइज नहीं, मुसल्मान जिना भी करता है, चोरी करना हमारे आजाइज नहीं, मुसल्मान चोरी भी करता है, तो हम मुसल्मान के अमल से इसलाम को न देखें, इसल इसलम को इसलाम की ही नजर से देखें कि इसलाम में यह बॉरैना बुरी है इतीक है। ते offenders कि डोता ही इन टोus पार । वो वीडियो में प्ले करते हैं कि आखिरकार कटरता के माइने क्या है वो वीडियो क्या है आईए उसे प्ले करते हैं क्योंकि वो जिसने वो बात बोली वो इसी डिबेट में हमारे साथ मौजूद है वो बाइट सुनी आप पहले अल्ला करे वो दिन आए कि ये देश अखंड भारत बन जाए और पाकिस्तान के रहने वाले 25 करोड मुसल्मान और बंगला देश के रहने वाले 25 करोड मुसल्मान और हिंदुस्तान के रहने वाले 25 करोड मुसल्मान ये तीनों मिल करके 75 करोड जिस दिन हो जाएंगे उस दिन हमारा ही मुसल्मान प्राइम मिनिस्टर होगा और धाइस उसे ज्यादा यहां से हमारे सांसद होंगे 2024 के बाद ऐसे बाबाओं को लंगोट लेके न भागना पड़ा तो शोयब जमाही का नाम बदल देना तुम्हारे बाब का देश दे आप कहरें कि 25 करोड मुसल्मान आप बांगरादेश से ले आएंगे 25 करोड मुसल्मान आप पाकिस्तान से ले आएंगे अखंड भारत करेंगे अपनी बात हो रख लेंगे ना आप उनके स्पोक्सपोसन तो नहीं है एक बादा यह अखंड भारत करके आप मुस्लिम प्रधान मंतरी लेके आना चाहते हैं और बागेश्वर बाबा को आपने ब पाकिस्तान की जो आबादी है और बंगलादेश की अबादी वो सब मिल जाएगी कि फॉरण वो धरम परिवर्तन कर लें रहेंगे तो मुसल्मानी और भारत के आबादी मिलके डेमोग्राफी और यह जो जनसंख्या का नुपात यह बढ़ जाएगा तो जब चुनाव पर क्रिया होगी तो सांसत भी बढ़ेंगे और सब सांसत बढ़ेंगे तो आप अखंद भारत का ने जो भाजन हुआ वह दुबारा से जूर जाए इसलिए अपने आपने एक महिला के लिए इसी कारें इसी आपकी बाइट में आपने आगे एक महिला को हराम खोर तक क्या दिया था उस महिला ने मुसल्मान लड़कियों को आफर दिया थे कि तुम 25 पाकिस्तान 25 बांगलादेश और 25 भारत टोटल मिला करके 75 करोड और उसके बाद 200 सीटें और उसके बाद मुसलिम परदान मंत्रि हसो मत तुम तुम्हें सच में बोलने को मन हैं आप ठाकूर बनिया ब्राह्मन जाट बने रही है यह सोचिए सोच क्या रहा है तुम्हें हिंदू होने की जूरत है यार यह कोई ऐसे कोई ना होता है बोला ना आपने अरे अखंड भारत मेरा थोड़ी प्रस्ता हुए भाईया आपका है हम उसका समख्खन कर रहे हैं यह निरने आप कीजिए क्या आप जातियों में बटकर रहना चाहते हैं या हिंदू कर या इस मानसिक्ता के गुलाम होकर ते आप कीजिए इस देश को पहले ही क्या कम सर जैचंद मी लेते आप देश में रहे कर क्या पाकिस्तों से सब्लाएंगे अगर परदान मंतरी बन सकते हैं अगर मैंने कहा कि एक पश्मानदा मुसल्मान जिसको परदान मंतरी मोदी जी खुद बहुत पसंद करते हैं उल ओडियो जाँ आपने बोला कि कोई मुसल्मान परदान मंतरी बन जाए तो क्या हर्स है पहुत सई बात है लेकिन पाकिस्तान से प्रदानमंत्री बनाइएगा प्रदाइक्ता यहां प्रदाइक्ता यह है जब यह देश मुस्लिम बहूल ओढ़ेगा तो मुसलमान प्रदानमंत्री ही होगा प्रदाइक्ता यह है इसके अगरत को लोग तंत्रिक चाते हैं अखन भारत नहीं चाते हैं जिसमें अखन भारत चाते हैं अगरत बारत चाते हैं अखन भारत चातर हिंदु ही प्रधार मंत्री रहेगा चाड़का रहेगा और आप शिया सुनी लड़तो रहोगा आप अखन भारत चातर है पीजिदा इस देश के करोडों देशवसियों की इस अपना है भारत अखन भारत बने यह जो पाकिस्तान बना देश तूट गया यह जुड़ जाए अब दोक्तर प्रेम शुगला देन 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 शाध्य दर्शी लिए बड़ी देश वक्ति दिख रही है जिसमें आप लंगोट आप कहरें यह लंगोट लेकर बाबा भागेगा मैंने किसी का नाम नहीं लिया आपने बोला आपने बागेश्वार धाम के दि बाबा तो यहीं रहेंगे लेकिन बाबा के विरोधी नंगे भागेंगे अगर बाबा के सबर तक उतर गए तो एक बात दूसरी जो एहल इसलाम की बात करके पाकिस्तान ले गए थे सिर्फ 30-24 सालों के बीतर पाकिस्तान और बांगलादेस अलग हो गया और आज भी पाकिस परेम भाई ने दो बाते कहीं बहुत अच्छी बात कि पाकिस्तान के दो डुकड़े हुए तो कहता हूं कि उनके हजार टुक्डे हो क्योंकि हमारा दुश्मन देश है वो और हम वो अगर एक इंच भी अगर हमारी दमीन लेने का सपना भी देखता तो उसको बता दे कि हम लोग चाहे कितना भी लड़ लें हमारे वेचारिक मद्बेद हो सकते हैं नरेंद्र मोदी से व बात जहां देश की एकता और अखंड़ता कि आएगी हम हर हिंदुस्तानी एक जुट खड़े होकर दुश्मन देश का मुकाबला देगा और दूसरी बात अखंड भारत का प्रस्ताव सरकार ने दिया है पार्लेमेंट में फोटो भी लगा है और अगर अखंड भारत इसलामीक राष्ट बनेगार जो सपना देख रहा है वह देश विरोधी है देश सविधान से चलेगा आपने बोला कि हमारा देश लोकतांत्रिक है लोकतांत्रिक रहेगा मैं आपसे जानना चाहता हूं इस देश में बहुत सारे लेकों कि हिंदू राष्ट तो कोई है नहीं कोई भी नहीं है मतलब नेपाल होता था तो वह भी नहीं है लेकिन मुश्रीन गुंती अगर सही है 56-57 प्रदान मंत्री जी ने बढ़ाई दी तो लोकतांत्रिक हुआ की नहीं हुआ सुप्रीम कोट ने कहा कि फोर्सफुली कनवर्जन कराना धर्मांतरन कराना नेशनल सीक्यूरिटी के लिए ठ्रेट विल्कुल कहा उसके बावजूद भी निरंतर ये चीजे हो रही है चाहे वो गेमिंग एप के जरिये हो चाहे हात रस में एक स्कूल के जरिये उनको नमाज पढ़ाने की प्रैक्टिस की गई दमोह में तो कौन सी वो तैजीव होती है पता तुम्हें कोई एक गंगा यमुनी तैजीव दोनों बह गई गई उसमें तीन तो टीचर परिवर्तित हो गई गंगा जमना स्कूल का नाम था उसी में तैजीव दिया गया और चोड़ दीज और उसके बाद बचा कुछा गाजियाबाद देख लेगा तरहसाथी पूजा करते थे स्कूल में तब आपका यहाल है अब और हमारे स्कूल में हबर यह वह स्वाव प्लिक दिवाट आगे गाहित्री मन चुना दीजे अब मैं क्या बोलू इंको जाइत्री मन चुना दीज अम बुर्बवा स्वाह तसाविदु वरेनयम दियो यो नहां पचो दयाग मुझे इतना ही आद है अब 12-20 साल होगा इसकुल छोड़े वे मैं हेड़ बॉए हमारे स्कूल में होता था सारे बच्चों को उसमें शामिल होना पड़ता था तो हमें कभी मेरे माबाप नहीं कह कि तुम रेडिकल होगा है और नहीं का रचीवी का स्टूडेंट है अब या नहीं गायतरी मंतर पढ़ लिया अनों राष्ट्रे चैनल पर अब बोली अभी अभी स्वारन जाती के लोग किरके वो खेल रहे थे फुटबाल और एक दलित रड़के ने फुटबाल को छू ल से पहले तो आप ही डिफाइन कीजिए कौन से हिंदू है करना चाहते हैं अब डॉक्तर जमाई की ऊपर सवाल पूछा अंबर जैदी जी ने उसके जब कर दो क्या सवाल था आपको ने गायतरी मंतर पढ़ा किया इसके बादी मुसल्मान है तो सवाल ही नहीं कुछ भी सवा प्रथा है और रहेगा जी जवाब ता सवाल नहीं था ओके आपने पोलिस पूछ ले सवाल जिसने नहीं पूछा वो पूछे सवाल क्या लड़किया प्यार में अल्लाहु अकबर बोल सकती हैं तो यह मुसलिम जो लड़के वो जैश्री राम नहीं बोल सकते हैं वो करे आपको जितना प्रेम करते हैं कोई दूसरा नहीं कर सकता हम इश्क में जो बह जाते हैं ना कि यही मेरा आशिक है अभी क्या हुआ इतना कहना चाहरा हूं श्लोक के बाद के आगे का श्लोक है कि परित्रनाय साधुनाम विनाशाया चादुष्ट क्रताम धर्म संस्थापना थार्ये संभवामी यूगे यूगे तो भगवान क्रिशन जिस चीच को कह चुके हैं मुझे कहने कि अब शक्ता नहीं और रही बात किसको अपना मानते हैं और किसको नहीं तो सुनलीजे उसके बाद यह आप कम से कम नाटक नहीं करेंगे जल्दी हमारे या महराना परताब सिवा जी और भगवान राम उन लोग अपने माता पीदा का बात मान के जंगल में वहां पे तपस्या कि लेकिन आप बता रहे हैं जो और जिब जो अपने पीदा का सरकलम करता तो उन्हे सिखायता और आपके आपके मौल भी सिखाते हैं कि अतंग बात को बढ़ावाद तुम्हें बहुत्तर हुरे की जनत मिलेगी यह बहुत्तर हुरों की जनत है क्या ना ने सुनिये आप मेरे रिलीजियस पर आप दिसक्रशन मत करिया प्रिजियस एक्सपर्ट नहीं है आप नहीं बो सकते हैं कि स्वामी रंगोट लेके भागेंगे अगर आप हम पर सवाल करेंगे तो हम भी आप सवाल करेंगे और अगर कोई कहे कि हम भारत में यहां से हिंदू धर्म के बुनियाद पर एक राष्ट बनाएंगे वो भी एक देश द्रूही ब्यान है लेकिन जो का जो आपने सवाल पूचा 72 हूरों के उपर उस पर आपका जवाब क्या है आपकी यहां भी महा भारत में क्या लिखा है सुन लिजिए उसको महा भारत शांती पर्व मंडल बारा अध्याए 98 शलोक 46 उसमें क्या लिखा है मैं उसका हिंदी तर्जमा बता देता हूँ मतलब जो नायक युद भूमी में मारा जाता है उसको सो अफसराएं मिल जाएंगी जवाब जवाब आपकी यहां भी तसवर है यह हमारे यहां को अलग तो आधार बनाकर कभी कोई कैसे हिंदू कोई आउटफिट बनी जिसके आधार पर वो टेर्रिरिस्म को बढ़ावा द लिखा है कि पहले आप किसी के साथ अन्याय कीजे और उसके बाद आपको अफसराएं मिलेंगी बताइए इंदेशवाश मैंने तो नहीं कहा तो अभी आपने कहा कि अप्सराओं का जी करें इसको बढ़ा कीजिए महां भारत में किस ने का जरा बताइए और वो करे रहा है महा बारत में किस करेक्टर ने का जरा बढ़ा कीजिए यह यह इसको बढ़ा कि अपnaj सबस्ट करेंदेख है हवाले के साथ अधर यह नहीं किसने को आए खाले को आए सब मुस्लिम आएंगे बंगलादेश और पकिस्तान से और कहां से आएगा हिंदू जब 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 तालीबान मारता है तो लटक कर मरते हैं नीचे लटक कर मरते हैं अच्छा क्यों ना कहें अगर गलत कर रामानवता के साथ तो एक जिक्र आपने बताने पाये कि अपसराय होती कितनी है अखंड भारत ये बनाएंगे जिसमें 25 25 करोड लेकर आएंगे लेकर पैसे नहीं लोग लेकर आएंगे अबने पर जिक्र 25 करोड का किया कितने पाकिस्तान के जो आपने पाकिस्तान के बावादी है और पर निश्चित तोर पर अखंड भारत पर जैस्री राम की पता का लाएंगे अबाद बहुत बहुत शुक्रिया आपका अमार साथ जुणने के लिए लेकिन भारत सविधान से चलेगा सविधान से चलता रहा है ये भारत अकंड इसलिए है क्योंकि भारत के अंदर सब धर्मों का बराबर का सम्मान है फिलहाल इस खास कारेक्रम में एकता ही आप देखते रहें ये न्यूज येकीन नमस्कार जड़ अप्यास कारेक्झ सिहां आप्पकार इस हास कियो अबहरा शुण कियो जय घर्मों का भीकू ये क्योंकि रहें